जय हिंद दोस्तों, मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं SPORTS LAB. तो दोस्तों, इंडिया और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के बीच आज खेला गया दूसरा अभ्यास मुकाबला। या दोस्तों बता दें कि यह अभ्यास मुकाबला भारतीय टीम हार गई है। या दोस्तों इसमें भारतीय टीम के बल्लेबाजों को हैरान कर देने वाला प्रदर्शन था। तो दोस्तों इन सभी के बारे में अगर चर्चा करने वाले हैं, इससे पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बात करें इंडिया और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया दूसरा अभ्यास मुकाबला, जो कि इस मुकाबला में रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव जैसे खिलाड़ी नहीं खेल रहे थे। या दोस्तों बता दें कि भारतीय टीम के कप्तान इसमें kl Rahul को बनाया गया था। जी हाँ दोस्तों बता दें कि सबसे पहले वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग करते हुए एक सौ अड़सठ रनों का चुनौतीपूर्ण स्कोर खड़ा किया भारतीय टीम के सामने। तो दोस्तों लगा कि भारतीय टीम इसे आसानी से चेस कर लेगी, लेकिन दोस्तों जब भारतीय टीम बैटिंग करने आई तो दोस्तों बता दें कि भारतीय टीम का शुरुआत बेहद ही खराब रहा। जी हाँ दोस्तों बता दें कि rishabh pant जहां मात्र नौ रन बनाकर आउट हो गए, इसके बाद दीपक हुड्डा भी उनके साथ चलते बने, मात्र छह रन बनाकर आउट हो गए। या दोस्तों इसके बाद भारतीय टीम पर दबाव आ गया और कप्तान kl Rahul और Hardik pandya ने थोड़ा सा संभालने का कोशिश किया, लेकिन दोस्तों बता दें कि यह दोनों भी बेहद बल्लेबाजी की। जहाँ दोस्तों बता दें कि kl Rahul ने जहाँ पचपन बॉलों में मात्र चौहत्तर रन बनाए। जहाँ दोस्तों बता दें कि वह आखिरी तक तो थे, लेकिन जब मैच दोस्तों जब मैच फिनिश करना था उस वक्त kl Rahul भी आउट होकर चले गए। इस वजह से भारतीय टीम यह मुकाबला फिनिश नहीं कर पाई। और दोस्तों बता दें कि यह मुकाबला जो कि हार गई है भारतीय टीम छत्तीस रनों से वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया से। जी हाँ दोस्तों, यह भारतीय टीम के लिए एक बेहद ही बड़ा झटका है, क्योंकि बता दें कि दोस्तों इंडिया की टीम वही खिलाड़ी खेल रहे थे जो कि वर्ल्ड कप में चुने गए हैं और इनका प्रदर्शन इस प्रकार से है। तो दोस्तों आने वाले वर्ल्ड कप में कैसा होगा वो तो समझ से परे है। या दोस्तों और kl Rahul जो कि पचपन बॉल लगभग खेले हैं, लेकिन दोस्तों बता दें मात्र और मात्र चौहत्तर रन बनाए हैं। या दोस्तों यह बेहद ही हैरान कर देने वाले बल्लेबाजी थी, जबकि भारतीय टीम कंटिन्यू नीचे जा रहा था और रन नहीं बन रहा था, फिर भी kl Rahul एक दो एक दो लेते रहे और भारतीय टीम का नैया डूब गया। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस मुकाबले में अगर रोहित शर्मा, विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव होते तो क्या ये मुकाबला भारतीय टीम आसानी से जीत लेगी? और, और आपको kl Rahul का बल्लेबाजी कैसा लगा वह भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। तब तक ले मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।